कुंडली भाग्ये शो से विदा लेनी की बार अब धीरज थो पर कलर्ण स्टिवी के नए शो शेर दिल शेर गिल में नसर आने वाले हैं चोंदी जब से धीरज के इस नए शो की खबरे सामने आई है तब इससे फास जानना चाह रहे हैं कि आखर धीरज का ये नए शो कैसा होने वाला है और खुल धीरज अपने नए शो पर क्या कुछ कहते हैं तो भही अब पहली बार धीरज ने नए शो पर चुप्पी दोड़ी है और शो की शूटिंग से लेकर सुर्भी चानना के साथ स्क्रीन शेर करने और अपने किलदार तक को लेकर तेन बड़े खुलासे किये हैं जिया अगरसन खाली में एंटिटेंटमेंट पोर्टल पिंक पिला से धीरज धूपर ने खास बाचित की और इस इंट्रव्यू के दोराण dose ने इन पिन खुडासों में क्या कुछ कहा है अब यह भी बताते हैं आपको पहला खुलासा अब तक कि शो से सबसे अलग शो जिया इस इंट्रव्यू में धीर शियटिल शेरको उनके अब तक के शो से सबसे अलग शो होने वाला है जिसको लेकर वो खुद बहुत ज्यादा एक्साइटेड है धीरज ने क्या कहा सुनिये जरा धीरज सेज मैं इस शो को करने के लिए बहुत खुश और सुपर एक्साइटेड है ये कुछ ऐसा है जो मेरे अपने करियर में पहले किये गए कामों से बहुत अलग है जनता मुझे इस नए अफ्तार में देखेगी मैंने अपने करियर के शुरुआ ससरा सिमर का शो से की थी और उनके पास वापिस आना अच्छा है ये बहुत ही घरेलू एसास है उत्सा में जो बात जो रही है वो ये है कि ये वही टीम है जिसके साथ मैंने प पहले जो किया है और ओर्डिन्स ने जो देखा है उससे ये हट के है यही में कारण है कि मैंने इस प्रोजेक्ट का हिस्सा बनने का फैसला किया और मैं इससे बहुत खुश हूँ दूसरा खुडासा सुर्भी के साथ काम करने पर कहिए बात धीरे धुबर के साथ इस शो में लीड हीरोईन बनेंगी सुर्भी चांदना बताते कि सुर्भी धीरच की पहली बार जोड़ी नागिन फाइफ की कुछ एपिसोडस में देखने को मिली थी जिसमें इस जोड़ी को काफी पसंद किया गया था ऐसे में सुर्भी के साथ दुबारा काम करने पर धीरच ने कहा हम बहुत अच्छे दोस्त हैं और जब हमने नागिन साथ में किया था तो हमें ओडिन्स और फैंस से इतना प्यार मेरा और साथ में कुछ पुरसकार भी जिते दो सर पहले हमसे पूछा गया था कि क्या हम एक साथ कुछ करेंगे और हमने वादा किया था कि हम अपने फैंस के लिए जल हे कुछ करेंगे और देखें हमने इस बात को साबिक किया और ये शो हुआ जो हम सभी के लिए बहुत बड़ा है मुझे उमीद है कि фrans हमें उतना ही प्यार देंगे जितना वो हमें दे रहे हैं और तीसरा ख़ुटासा कितार और शूटिंग पर कहिए बार तो जब से धीरच के इस नए शो की खबरे सामने आई तभी से फ्रांस जानना चाहते हैं कि आखर इस बार धीरच का किरदार कैसा होने वाला है तो इस बारे में अब धीरच ने पताया है कि शो में वो एक टिपिकल हीरो का रोल तो बिल्कुल भी नहीं निभा रहे ये एक extremely relatable किरदार होगा धीरच कहते हैं कि उनका किरदार जिस तरह का व्यक्ति है वो आपको भरोसे मन महसूस कराएगा उनके परिवार और उनके पिता के साथ उनके रिष्टे कुछ ऐसे हैं जो आपको उनसे जुडाव महसूस करवाएगे यहां तक कि उनकी styling और शो की visuals के मामले में भी ये भाते टेलिविजिन पर अभी जो भी हम कर रहे हैं उससे बहुत अलग है तो ये अपने तरह का पहला प्रारूप है वही शो की shooting को लेकर धीरच ने खुडासा किया कि अभी location final नहीं होने के कारण कुछ नहीं पता लेकिन वो जो ही shooting के लिए नौर्थ की तरफ पहाड़ियों के ओर travel करेंगे चायद एक या दो महीने में हम उमीद कर सकती हैं यानिकी शो अगस्त की आखरी महीने तक फ्लोर पर आ सकता है विलसाफ है कि धीरच का ये नया शो काफी बड़ा होने वाला है और ऐसा होगा जिसे फांस ने पहले कभी नहीं देखा